जय हिंद, गुड मॉर्निंग। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. दोस्तों, आप ये देख सकते हैं पाँच पाँच दो हज़ार बाईस को ये एक नया अपडेट bpsc ने सड़सठवीं वालों के लिए निकाला है। अब ये अपडेट क्या है, ये जो आठ तारीख को एग्ज़ाम है उससे रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पे दिया गया है। चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। बाय the way देखिए, कल रात में ही आया था, मैंने कल रात में ये वीडियो नहीं बनाया था, मैंने सोचा मॉर्निंग में आप लोग को अपडेट कर दूंगा। तो चलिए सबसे पहले मैं इस पीडीएफ को डाउनलोड करता हूँ, देखता हूँ ये एक्चुअली है क्या, उसके बाद मैं आप लोगों से बात करूँगा। ध्यान दीजिएगा इस पर। तो ये हमारा हो गया है पीडीएफ डाउनलोड और मैं इसको करता हूँ ओपन और ये आ गया हमारा पीडीएफ। चलिए तो भाई साहब देखिए, यहाँ पे दिया रहा है bihar लोक सेवा आयोग, पंद्रह नेहरू पथ, बेली रोड, पटना। यहाँ पे जो भी आठ लाख एक वटेवर, तो आप लोग देख लीजिएगा। अब इस पर भी मत इशू करने लगिएगा सर इतना है इतना है, ठीक है, हड़बड़ी में है ये, मैं पढ़ रहा हूँ। तो सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा उम्मीदवारों के लिए आवश्यक सूचना। पहला देखिए, नोटिस बाय नोटिस क्रमवार यहाँ पे सूचना दिया गया है। पहला देखिए यहाँ पे क्या दिया जा रहा है, इस परीक्षा में उम्मीदवारों को औपबंधिक रूप से प्रवेश की अनुमति दी गई है। उनकी पात्रता के संबंध में अंतिम निर्णय साक्षात्कार के समय आवेदन में अंकित तथ्यों की विविध विधिवत जांच सत्यापन के बाद किया जाएगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो ये वर्ड है औपबंधिक है ना, औपबंधिक का मतलब ये है, देखिए आपने जो भी अपने फॉर्म में जानकारियाँ भरी हैं bpsc का फॉर्म भरते समय, bpsc उसी को सही मान रहा है। आपके फॉर्म के डिटेल की कोई जांच bpsc ने नहीं किया है। bpsc ने सिर्फ एक चीज़ देखा है कि आपने एक बार से ज़्यादा बार रजिस्ट्रेशन तो नहीं किया है, एक बार ज़्यादा बार फॉर्म अप्लाई तो नहीं किया है। That's it, BPSC ने इतना ही जांच किया है और आपका एडमिट कार्ड इशू कर दिया है। साफ साफ यहाँ बोला जा रहा है, जब भी आप इंटरव्यू में जाएंगे और जब उस समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस समय जो आप सारा जो जानकारी भरे हो फॉर्म में उसकी जांच और आपके डॉक्यूमेंट्स जो आप प्रोवाइड वहाँ करवाएंगे उसकी जांच होगी। अगर कोई भी उम्मीदवार गलत मान लो डेट ऑफ बर्थ भर दिया है, गलत जानकारी दे दिया है ग्रेजुएशन से रिलेटेड, गलत जानकारी दे दिया है अगर मार्क्स से रिलेटेड, तो फिर वहाँ पे उचित कार्रवाई की जाएगी। और अगर कोई अगर ऐसा है जिन्होंने गलत एज घटा के लिख दिया है, उनकी एज ज़्यादा है, या माइट भी जो अंडर एज हैं जिन्होंने अपना एज बढ़ा के लिख दिया है, उसमें उनकी सीधा सीधा उम्मीदवारी भी रद्द कर दी जाएगी। साफ साफ इस बारे में।
तो गाइस ध्यान दीजिए, यह रहा मेरा Unacademy का प्रोफाइल, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy के ऊपर। आपको देखिए अगर subscription लेना हो तो आप RKG10 ये Refral Code लगाइएगा और आप मुझे हर रोज दोपहर में दो बजे यहाँ पे आके फॉलो कर सकते हैं और Live classes free of cost में ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ Unacademy app के ऊपर। सो गाइस बेहतरीन मौका लेकर आ रहा है Unacademy आपके लिए। जो भी छियासठवीं मेंस जिन्होंने परीक्षा दे दी है और जो इंटरव्यू के लिए सेलेक्टेड हुए हैं उनके लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। फ्री ऑफ कॉस्ट में वो यहाँ पे मॉक इंटरव्यू में सम्मिलित हो सकते हैं। लोकेशन होगा दिल्ली और पटना। यहाँ पे दस मई से ये मॉक इंटरव्यू स्टार्ट हो चुका है। bihar एसआई कांस्टेबल में जो भी बच्चे जो इसमें सम्मिलित होना चाहते हैं, फ्री टेस्ट यहाँ पे Unacademy उनसे कंडक्ट करवा रही है। एक मई से स्टार्ट हो चुका है। ऐप डाउनलोड कीजिए और फटाफट से इसमें लग जाइए। ध्यान दीजिएगा RKG10 ये Refral Code आपको यूज करना होगा अगर आप subscription कोड अगर लेना चाहें, subscription लेना। And most important, Vijay BPSC foundation कोर्स यहाँ पे Unacademy लेके आ रहा है, चार मई से स्टार्ट हो चुका है। ध्यान दीजिएगा, ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ही होगा, अपकमिंग अड़सठवीं के लिए प्रीलिम्स मेंस दोनों के लिए होगा। BPSC अचीवर्स फाउंडेशन बैच यहाँ पे स्टार्ट किया जा रहा है चार मई से, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही यहाँ पे रहेगा। तो दोनों ही फाउंडेशन बैचेस में आप अगर इनरोल करना चाहते हैं, subscription परचेस करना चाहते हैं, RKG10 ये रेफरल कोड आप लगाइएगा और आपको दस प्रतिशत इसमें ऑफ मिल जाएगा। And most important, very important, Bihar SSC सचिवालय सहायक, जो अभी bihar एसएससी सीजीएल थ्री का जो वैकेंसी आया है उसके तहत यहाँ पे ये देखिए इसकी तैयारी करवाई जाए Unacademy के ऊपर। पांच मई से कोर्सेज स्टार्ट हो जाएंगे। टॉप एडुकेटर्स आपको यहाँ पे सब कुछ पढ़ाएंगे। subscription लेने के लिए आप देखिए RKG10 ये रेफरल कोड लगाइएगा और आप आराम से इसका subscription परचेस कीजिए और प्लस एजुकेटर्स के साथ आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ आप एजुकेशन लीजिए।
कहा गया है। अब ध्यान दीजिएगा, पॉइंट टू यहाँ पे बोला गया है कि परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटा पहले अपने निर्धारित परीक्षा केंद्र पर पहुँच जाएं। परीक्षा प्रारंभ होने के बाद किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। साफ साफ यहाँ बोल दिया गया है कि भैया एक घंटा पहले आपको परीक्षा केंद्र पे पहुँच जाना है, ठीक है। और एक घंटा पहले मैं ये मैंने कल के वीडियो में बोला था कि एक घंटा भी नहीं, आप डेढ़ घंटा पहले वहाँ पहुँच जाएंगे, थोड़ी देर वेट कर लेंगे और फिर आराम से आप लोग centre पे चले जाएंगे, क्योंकि centre पे जो है एक घंटा एग्ज़ाम से एक घंटा पहले से ही एंट्री लेना शुरू करता है और एग्ज़ाम स्टार्ट होने के बाद किसी भी कीमत में अंदर एंट्री नहीं दी जाएगी। पॉइंट थ्री देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है। पॉइंट थ्री में बोल रहा है साफ साफ, आवेदन में अंकित किसी आवेदन में अंकित तथ्य किसी भी समय जांच के क्रम में अन्यथा पाए जाने की स्थिति में संबंधित उम्मीदवार को रद्द की जा सकती है, ठीक है। संबंधित उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है और आयोग की इस परीक्षा अथवा इस परीक्षा सहित आगामी परीक्षाओं में उन्हें भाग लेने से वंचित किया जा सकता है। साफ साफ यहाँ लिखा गया है कि जो भी आवेदन में, जो भी फॉर्म भरते समय आपने जानकारियाँ दी हैं, उसकी जब जांच होगी, ठीक है, तो उस समय जो संबंधित उम्मीदवार है उनकी उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है। और एक्सट्रीम फैसला आयोग ये भी ले सकता है कि फ्यूचर में होने वाले उसके सारे एग्जाम से उसको बाइकआउट कर दिया जाए, उसको अलाउ ही ना किया जाए। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है घड़ी से रिलेटेड यहाँ बात करी गई है। देखिएगा, परीक्षा केंद्र परिसर जहाँ परीक्षा होनी है, mobile, Bluetooth, wifi gadget, electronic pen, pager, smart watch आदि इलेक्ट्रॉनिक सामग्री तथा वाइटनर, ब्लेड, इरेजर आदि सामग्री किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक संचार उपकरण को लेकर जाने एवं उपयोग वर्जित है। उपयुक्त सामग्री कक्ष में पाए जाने पर विधिवत सम्मत कार्रवाई की जाएगी। देखिएगा, बहुत लोग होता क्या है ना कि जब ये लोग जाएंगे एग्जाम में तो होता क्या है, ओएमआर भरने में ये लोग गलती कर देते हैं, ठीक है। ओएमआर भरने में गलती कर देंगे, फिर उस समय कुछ ब्लेड या वाइटनर वो लोग रखते हैं, उस पर फिर मार के चलाते हैं, तो सीधा सीधा वो डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। वो गलती कभी मत कीजिएगा। पहला चीज़ ध्यान से देखिएगा और उस हिसाब से ही आप लोग वहाँ पे जो है सारा अपना ओएमआर भरिएगा।
ध्यान रखिएगा फर्स्ट राउंड में आराम से एकदम बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। फर्स्ट राउंड में जब आप पहला राउंड का जब पूरा क्वेश्चन एक से डेढ़ सौ तक पढ़ेंगे तो उसमें आपका अगर तैयारी बढ़िया है तो आराम से पचास से साठ क्वेश्चन आप सही कर लोगे। पचास से साठ फर्स्ट राउंड में सही कर लोगे। फिर उसका सेकंड राउंड में जब बढ़ोगे तो इधर कम से कम पंद्रह से बीस इधर सही निकल जाएगा। मतलब उसके बाद मैथ्स उसमें अप्रोच कीजिए, ठीक है। तो ये दो तीन राउंड जब आप पढ़ोगे ना तो ऐसे करके रिजल्ट गिरता है, तो इसमें इतना डरने वाली बात नहीं है। बस ध्यान रखिएगा, एक और चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये मत करिएगा कि पूरा डेढ़ सौ का डेढ़ सौ हम भर मतलब टिक लगा लें क्वेश्चन तब वो एम आर भरेंगे, नहीं वैसा मत करिए, क्योंकि एक बार में डेढ़ सौ क्वेश्चन बढ़ने में फिर आपके पंद्रह से बीस मिनट का समय जाएगा, तो उस समय फिर बहुत दिक्कत हो जाता है, फिर समय का अभाव रहता है, तो हड़बड़ हड़बड़ में आप लोग भरेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में जैसे जैसे पहले राउंड में आपने देखा तो पचास से साठ क्वेश्चन पे आप श्योर हो, तो वो जो श्योर पचास से साठ क्वेश्चन है उसको भरते चलिए, रुकिए नहीं, भरते चलिए। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ देखिएगा, साफ साफ में बोला गया है नंबर पाँच में कि अभ्यर्थी इस परीक्षा में साधारण कलाई घड़ी यानी रिस्ट वॉच ले जाने के लिए अनुमति है। मतलब जो कलाई घड़ी जो एनालॉग वॉच होती है जिसमें कांटे होती हैं, मिनट के, घंटे के, सेकंड के, वो वाली घड़ी आप इसमें ले जा सकते हैं। यहाँ पे साफ साफ बोला गया है और ये ज़रूर लेके जाएं क्योंकि समय का पता चलता नहीं है। आप जान रहे हो कि bpsc बहुत से ऐसे स्कूल में centre देता है, सरकारी स्कूल या प्राइमरी स्कूल, जहाँ पे दीवार पे एक घड़ी भी नहीं होता है, तो वैसे में अभ्यर्थी को समय देखने में बहुत दिक्कत होता है। तो अपना रिस्ट वॉच ज़रूर लेके जाएं जिसमें कांटे वाले हों, डिजिटल नहीं। सिक्स देखिएगा, O M R answer sheet, किसी भी प्रकार के चिन्ह, रेखांकन, अंकन करना वर्जित है। उसके ऊपर अवहेलना किए जाने पर अनुशासन अनुशंसात्मक दंडात्मक कार्रवाई की जा सकती है। प्रवेश पत्र पर अंकित आवश्यक निर्देश एवं उत्तर पत्रक ओ एम आर शीट पर अंकित सभी निर्देश को उम्मीदवार ध्यान से पढ़ें और उनका क्रमशः अनुपालन करें। ओ एम आर आंसर शीट में question booklet series roll number निश्चित रूप से अंकित करते हुए गोले को सही ढंग से भरेंगे, अन्यथा इसकी जांच नहीं की जाएगी। साफ साफ बोला गया है, आप लोग जो यहाँ पे ओ एम आर सीट में जो गोला रहता है इसको बढ़िया से इसको कलर करेंगे, ठीक है, इसके ध्यान रखेंगे बाहर बाहर ना निकले, बढ़िया से इसको रंग देंगे, ठीक है। तो ओ एम आर पे अच्छा से ध्यान दीजिएगा और किसी भी प्रकार का उस पर लाइन वाइन मत खींचिएगा, एक्स्ट्रा कुछ भी वहाँ पे लिखिए उखिएगा नहीं, अदरवाइज़ सीधा डिस्क्वालीफाई आपको कर दिया जाएगा, इसका ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं पाँच पाँच दो हज़ार बाईस कल का ये नोटिस है और अब आपके एग्ज़ाम में बिल्कुल एक दिन का से दो दिन का, आज और कल दो दिन का समय रह गया, परसों आपका एग्ज़ाम है। तो एक बार फिर से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक जो जो इस एग्ज़ाम में सम्मिलित होना चाहते हैं, जो नोटिसेस दिए गए हैं, जो भी बातें कही गई हैं आयोग की ओर से, इसका अनुपालन करें, ध्यान रखें और एग्ज़ाम में फोड़ के आएँ। Best of luck.